नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि रिया चक्रवर्ती ने दोस्तों किस तरह से सुशांत सिंह राजपूत को भूत प्रेत का नाटक करके डराया था। रिया चक्रवर्ती ने जानबूझ करके पूरी कोशिश की कि सुशांत सिंह राजपूत काफ़ी ज़्यादा डर जाएं, घबरा जाएं और फिर उसके बाद धीरे धीरे करके सुशांत सिंह राजपूत अपने ही घर में डरने लग जाएं, जिससे रिया चक्रवर्ती को बहुत ज़्यादा आसानी हो। जी हाँ, आपको बताया दोस्तों, रिया चक्रवर्ती वैसे तो सुशांत सिंह राजपूत के पीछे हाथ धोकर के पड़ी ही हुई थी। इसमें रिया चक्रवर्ती का दोस्तों अपना तो फ़ायदा था ही था, इसके अलावा रिया चक्रवर्ती ने और भी बहुत तरीके कोशिश की कि कैसे भी करके सुशांत सिंह राजपूत के दम पर बॉलीवुड में नाम बनाया जाए, सुशांत के दम पर फेमस हुआ जाए। लेकिन अब दोस्तों जांच एजेंसियां एक बार फिर से जब सुशांत केस को सुलझा रही हैं तो रिया चक्रवर्ती से बुला करके जब पूछताछ हुई तो पता चला कि रिया चक्रवर्ती ने दोस्तों कुछ तांत्रिकों को भी बुला रखा था। ये भी दावा किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत को डराने के लिए इन तांत्रिकों का इस्तेमाल कर रही थी। यानी कुल मिलाकर के अगर मैं देखूं तो सुशांत सिंह राजपूत केस में रिया चक्रवर्ती ने कुछ ऐसी ऐसी ऊटपटांग हरकतें की हैं जिस पर दोस्तों विश्वास कर पाना भी नामुमकिन सा लगता है। अब ऐसे में एक बात तो पूरी तरह से क्लियर है कि रिया चक्रवर्ती बहुत जल्द एक बार फिर से जेल जा सकती है और रिया को बताना होगा कि सुशांत सिंह राजपूत को किस तरह से डराया था और किन किन लोगों से डराया था। दोस्तों मैं आपको बता दूं, सुशांत सिंह राजपूत के साथ रिया चक्रवर्ती ने बहुत ही बेरहमी दिखाई है। किसी भी तरह से सुशांत पर शायद दया नहीं की रिया चक्रवर्ती ने, इसी वजह से आज शायद सुशांत सिंह राजपूत हमारे बीच नहीं है, वरना रिया चक्रवर्ती चाहती तो आज सुशांत सिंह राजपूत हमारे ही बीच होते हैं। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।